हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel all in one TET में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ सातवें चरण शिक्षक बहाली से जुड़ी हुई एक न्यू अपडेट के विषय में। दोस्तों, आप जैसा कि जानते हैं कि जब से नई नियमावली आई है, पिछले जितने भी शिक्षक हैं उनको और बनने वाले शिक्षक दोनों ही बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, क्योंकि इसमें नई नियमावली में एक और परीक्षा की बात कही गई है। सबसे और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जो इस परीक्षा में शामिल हो गए उन्हें ही राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा, यानी कि जितने भी छठे चरण के अभ्यर्थी शिक्षक बहाली में गए या उनसे पहले जितने भी शिक्षक हैं उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा नहीं दिया जाएगा, जिसकी वजह से बिहार में लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। उससे पहले जो इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन उसे प्रेस कर लिए ताकि बिहार सातवें चरण शिक्षक बहाली प्रक्रिया से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और बात करते हैं इस नई नियमावली के संबंध में। दोस्तों, जब से सोमवार 10 अप्रैल को नई नियमावली बनकर आई है, तब से जितने भी शिक्षक बन चुके हैं वो लोग या जो लोग शिक्षक बनने वाले हैं, पिछले जितने शिक्षक हैं वो राज्यकर्मी के दर्जे से परेशान है कि उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा नहीं दिया जा रहा है। और जो नए बनने वाले शिक्षक हैं उनका ये कहना है कि मैंने चार साल से इंतज़ार हम लोग सभी मिलकर कर रहे हैं, लेकिन जब सातवें चरण बहाली की प्रक्रिया लाने की हुई तो इसमें एक और टीईटी, सुपर टीईटी कह सकते हैं हम लोग, एक और एग्ज़ाम को जोड़ दिया गया है ताकि बच्चों की जो है छटनी अच्छी तरीके से कर कर दी जाए, ऐसा छात्र अभ्यर्थियों का कहना है, शिक्षक अभ्यर्थियों का कहना है। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। देख सकते हैं कि नई नियमावली के विरोध में प्रदर्शन, शहर में डीओ कार्यालय के बाहर शिक्षकों ने किया प्रदर्शन, नई नियमावली की प्रतियां जलाकर शिक्षकों ने जताया अपना विरोध। वरीय संवाददाता, नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2023 के खिलाफ शिक्षकों ने मंगलवार को डीओ कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के जिला अध्यक्ष संजीव कुमार कामत की अगुवाई में सैकड़ों प्रारंभिक शिक्षकों ने इस दौरान नियमावली की प्रतियां जलाकर विरोध जताया। मौके पर जिला अध्यक्ष ने कहा कि सरकार ने पूर्व से कार्यरत नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा नहीं दिया गया है। सबसे बड़ी विरोध का कारण यही रहा है कि पिछले जितने भी शिक्षक हैं उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा नहीं दिया गया है। जैसा कि आप सभी को ज्ञात हो और जिनको नहीं पता हो तो मैं बता देना चाहती हूँ, राज्यकर्मी का दर्जा मिलने से बहुत सारी उन्हें बेनिफिट मिलता है, लाभ मिलता है। जैसा कि मैं आप सभी को बता दूं कि इससे पहले एक एग्ज़ाम 1994 उन्नीस सौ चौरासी में बीपीएससी के द्वारा कंडक्ट करवाया गया था शिक्षक बहाली, जो अभी तक का सबसे बड़ा एग्ज़ाम रहा है। और वो लोग जितने भी शिक्षक हैं वो हमेशा वरीय शिक्षक कहलाते हैं और अभी के डेट में वही लोग प्रधान अध्यापक हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में इसे शेयर करिए। धन्यवाद।